नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका life and you pregnancy channel में। दोस्तों 10 जून 2021 को साल का पहला Surya Grahan लगने वाला है। इस Surya Grahan का समय क्या है, सूतक काल होगा नहीं होगा, भारत में ये दिखाई देगा नहीं देगा, और विश्व में कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे ये दिखाई देगा, और प्रेग्नेंट महिलाओं के ऊपर इस ग्रहण का क्या प्रभाव पड़ने वाला है, वो भी हम इस वीडियो में समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं Surya Grahan के समय से। तो 10 जून 2021 को दोपहर एक बज के बयालीस मिनट पे ये ग्रहण शुरू हो जाएगा और समाप्त होगा छः बज के इकतालीस मिनट पे। तो ड्यूरेशन देखी जाए तो ये पाँच घंटे तक ये ग्रहण लगने वाला है। अब हम बात करते हैं कि क्या ये भारत में दिखाई देगा या नहीं दिखाई देगा। तो दोस्तों, भारत में ये एक आंशिक Surya Grahan की तरह देखा जाएगा, मतलब कि आपको कोई भी चेंजेस नज़र नहीं आएंगे। पहली बात तो आपको ये है कि आपको इस समय पे सूर्य को देखना ही नहीं है, आपको बाहर भी नहीं जाना है। लेकिन मैं वैसे बता देता हूँ कि इस समय पे कोई भी चेंजेस सूर्य की तरफ देखने में नहीं दिखाई देते हैं। तो इंडिया हो गया, सारा एशिया हो गया, यूरोप हो गया, उत्तरी अमेरिका हो गया, आर्टिक और एटलांटिक रीजन्स, इनमें ये एक तरीके से आंशिक Surya Grahan की तरह देखा जाएगा। लेकिन नॉर्दर्न कनाडा, रशिया और ग्रीनलैंड में ये एक एन्युलर सोलर एक्लिप्स की तरह देखा जाएगा, जिसे बोलते हैं वलयाकार Surya Grahan. इस समय पे क्या होता है कि पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य एक ही लाइन पे आ जाते हैं। चंद्रमा पृथ्वी से इतना दूर होता है कि सूर्य के सिर्फ हमको बाउंड्री ही दिखाई दे रही होती है। चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में होता है, तो जो सूर्य के किनारे हैं या फिर इसे बाउंड्री कह लीजिए, वो थोड़ी बहुत दिखती रहती है और वो दृश्य एक रिंग की भांति प्रतीत होता है। इसे बोलते हैं वलयाकार Surya Grahan. लेकिन ऐसा दृश्य सिर्फ रशिया, ग्रीनलैंड और नॉर्दर्न कनाडा में ही देखने को मिलेगा, जहां पे ये एक एनुलर सोलर एक्लिप्स की तरह लगने वाला है। इंडिया में ये पार्शियल सोलर एक्लिप्स यानी कि आंशिक Surya Grahan की तरह लगेगा और यहाँ पे आपको ऐसा कोई भी नज़ारा देखने को नहीं मिलेगा। Surya Grahan के समय पे प्रेग्नेंट महिलाओं को काफ़ी सावधानी रखने की सलाह दी जाती है। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो आपको करने होते हैं, कुछ कार्यों को करने से बचना चाहिए, कुछ उपाय भी करने चाहिए। इस समय पे ब्रह्मांड में नकारात्मक शक्तियाँ, नेगेटिव एनर्जीज ज़्यादा प्रबल होती हैं। तो अगर आप उपाय कर लेती हैं, चाहे भारत में आंशिक Surya Grahan ही लग रहा है, तो भी आपको फ़ायदा ही होगा, कोई नुकसान नहीं होगा। क्या-क्या उपाय करने हैं, क्या-क्या प्रेग्नेंट महिलाओं को करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये एक लंबी लिस्ट हो सकती है, इसीलिए मैं इस चीज़ को इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा हूँ। ऊपर आपको आई बटन दिख रहा होगा, उसके ऊपर एक वीडियो फ्लैश हो रही है, अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो आप एक ऐसी वीडियो में पहुंच जाएंगे जहां पे आपको pregnancy के दौरान ग्रहण में आपको क्या-क्या करना है, क्या-क्या नहीं करना है, उसके बारे में सारा का सारा विवरण मिल जाएगा। आपकी सुविधा के लिए मैं उस लिंक को डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, ताकि आप इजीली वहां पे जाके भी इसको क्लिक कर सकते हैं और उस वीडियो को देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि प्रेग्नेंट महिलाओं को ग्रहण काल में क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या नहीं करना चाहिए। और जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि ये एक आंशिक Surya Grahan है, that means कि सूतक काल वैलिड नहीं है, सूतक काल नहीं लगेगा। पूरी जानकारी के लिए दोस्तों आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल को सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारे चैनल की वीडियोस सही समय पे मिले। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।